मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप भी लोहार हैं, सुतार हैं, कुम्हार हैं, शिल्पकार हैं, मूर्तिकार हैं, राजमिस्त्री हैं, मोची हैं, दर्जी हैं, धोबी हैं, तो आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ आ चुकी है। गवर्नमेंट ने आपके इस हुनर को नेशनल लेवल तक ले जाने का एक छोटा सा प्रयास किया है। अब आपका हुनर जो गांव तक ही सीमित रह जाता था, उस हुनर को जो है गवर्नमेंट नेशनल लेवल तक ले जाने वाला है। और इसके लिए जो है आपको आपके हुनर को एक लघु उद्यम के रूप में कन्वर्ट करने का प्रयास किया जा रहा है। और इस प्रयास के लिए आपको जो है पंद्रह हज़ार से लेकर दस लाख तक का जो है अनुदान राशि दिया जाएगा। तो इसके लिए हम किस तरह से अप्लाई करेंगे, क्या-क्या प्रोसेस है, इन सभी के बारे में जो है हम आज की वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं जयकरण ब्लैक से स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल TECHNICAL JAIK में। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से गुजारिश करना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दे, और हाँ, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना भी ना भूले। दोस्तों, आपकी एक लाइक हमारा हौसला बढ़ाता है और हम आपके लिए, सिर्फ आपके लिए जो है मेहनत करके जो है इस तरह का कंटेंट्स लाते रहते हैं। और ये जो 10 से 15 मिनट का जो आप वीडियो देखते हैं, इसके पीछे 3 से 4 दिन की करीब मेहनत होती है, तब जाके आप ये 10 से पंद्रह दिन पंद्रह मिनट का वीडियो देख पाते हैं। तो एक लाइक तो बनता है मेरे प्यारे दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और समझते हैं पीएम विश्वकर्मा श्रम योजना के बारे में।
तो मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों को ये समझ लेना है कि pm vishwakarma yojana kya hai, इसके तहत हमें क्या लाभ मिलने वाला है, किस तरह का लघु उद्योग उद्यम जो है इस योजना का लाभ ले सकता है, इस योजना के लिए अप्लाई कर लेते हैं। तो ये चीज़ हमको जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक हम लोग ये नहीं समझेंगे इसके लिए अप्लाई करना बेकार है, क्योंकि जब तक हमें पता ही नहीं होगा कि इस योजना के लिए हम जो है एलिजिबल हैं भी कि नहीं हैं, समझ रहे हैं ना, क्योंकि बहुत सारी क्राइटेरिया है इसमें और बहुत सारा जो है इसमें डिटेल दिया हुआ है कि कौन-कौन सा जो है लघु उद्यम इसमें भाग ले सकता है, किस तरह का व्यक्ति इसके लिए अप्लाई कर सकता है, परिवार में से कितने लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, ये तमाम चीज़ें जो हमें समझना पड़ेगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आना पड़ेगा P M Vishwakarma dot G O V dot in का जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे। सूक्ष्म लघु और उद-, मध्यम उद्यम मंत्रालय, ministry of micro small and medium enterprises, इस वेबसाइट पे आपको आना है। कुछ इस तरह का जो है वेबसाइट का जो है इंटरफेस होने वाला है और यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, बहुत सारे टैब्स दिए हुए हैं, एक एक करके हम टैब्स के बारे में जानेंगे। हाँ, एक चीज़ मैं आपको बता दूं तो ये जो पोर्टल है ये एक ही लैंग्वेज में आपको मिलेगा, सिर्फ इंग्लिश में। आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी फ़िलहाल एक ही लैंग्वेज यहाँ पे दे रहा है, तो हो सकता है काफ़ी सारे मेरे दोस्तों को आ, समझने में दिक्कत होगी जिनको इंग्लिश प्रॉपरली नहीं आता है, तो उनके लिए भी मेरे पास एक आ, बहुत ही बढ़िया देसी इलाज है, जुगाड़ है। यहाँ पे आप दूसरा टैब ओपन करेंगे, यहाँ आपको टाइप करना है इंग्लिश टू हिंदी।
इंग्लिश टू हिंदी टाइप करने के बाद जो है आपको गूगल ट्रांसलेशन ओपन कर लेना है, ठीक है। तो ये मैं गूगल ट्रांसलेट ओपन कर लेता हूँ और मैं एक सिंपल आपको डेमो दिखाता हूँ। जैसे कि ये आप टेक्स्ट है, इसको आप नहीं समझ पा रहे हैं तो इसको सिंपली आपको क्या करना है, कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद जो है गूगल ट्रांसलेट में जो है पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे मैं इसको कर दूँगा पेस्ट। पेस्ट करने के बाद जो है इसको ये रिकॉग्नाइज़ करेगा, उसके बाद इसका जो है हिंदी आपको यहाँ पे दे देगा। देख सकते हैं यहाँ पे पूरा इंग्लिश का जो है हिंदी में, शुद्ध हिंदी में आपको जो है दे दिया है ट्रांसलेट करके। तो आप इस तरह से जो है इंग्लिश को हिंदी में ट्रांसलेट करके भी पढ़ सकते हैं कि क्या लिखा हुआ है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं वन बाय वन। तो यहाँ पे कह रहे हैं अबाउट स्कीम। अबाउट स्कीम में जो है यहाँ पे गाइडलाइन है। गाइडलाइन जो है करीबन 60 पेज का गाइडलाइन है जिसका पीडीएफ आपको दिया रहेगा, आप उस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया। तो एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। तो इसमें पहला जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो कह रहा है कि एन आर्टिसन और crafts person working with hand and tool and engaged in one of the 18 family based traditional trades mentioned in the scheme in uh, unrecognized sector on self-employment basis shall be eligible for registration under the PM Vishwakarma. ठीक है, तो इसमें जो है शिल्पकार होता है, हैंडमेड हाथ से बनाने वाला जो शिल्पकार होता है, इस तरह का व्यक्ति जो है इस स्कीम के तहत जो है भाग ले सकता है, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से हो, समझ रहे हैं ना। लेकिन वो शिल्पकार है या हाथ से बनाने वाला है, हैंडक्राफ्ट है, तो इस तरह का व्यक्ति जो है इसके लिए इस योजना के तहत जो है भाग ले सकता है। सेकंड जो कह रहा है कि minimum age of the beneficiary should be eighteen years on the date of registration. जिस डेट को आप रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं उस डेट को uh, जो बेनिफिशरी है उसका 18 साल पूरा होना अनिवार्य है, ठीक है। उसके बाद थर्ड जो एलिजिबिलिटी पूछ रहा है वो कह रहा है कि the beneficiary should be engaged in the concerned trade on the date of registration. जिस भी ट्रेड के तहत जो है वो रजिस्ट्रेशन कर रहा है उस ट्रेड से जो है वह व्यक्ति जुड़ा हुआ होना चाहिए, ठीक है। And should not have valid loan under similar credit based scheme of central government और state government for self employment business development, for example PM E G P, PM Svanidhi Yojana, Mudra loan, इस तरह का जो है, मतलब कि ये कह रहा है कि जो भी आ, पर्सन है, बेनिफिशरी पर्सन है, वो इस योजना के तहत पहले लाभ नहीं लिया होना चाहिए या किसी भी तरह का सरकारी योजना का लाभ नहीं लिया है, जैसे कि स्वनिधि योजना, मुद्रा लोन, इस तरह का उसके ऊपर कोई भी लोन पहले से नहीं होना चाहिए। तो नेक्स्ट एलिजिबिलिटी जो है वो ये कह रहा है कि the registration and beneficiary under the scheme shall be restricted to one member of the family. एक फैमिली से कोई एक मेंबर को ही जो है इस स्कीम का लाभ दिया जाएगा। For availing benefits under the scheme, a family is defined as consisting of the husband, wife and unmarried children. जो इसमें जो फैमिली का जो चर्चा किया गया, फैमिली मतलब ये है फैमिली से जिस फैमिली में जैसे कि एक हस्बैंड हो, वाइफ हो और बच्चे जो है अविवाहित बच्चे हो, इस तरह का जो है समूह को जो है इन, इस योजना के तहत फैमिली बोला गया है और इसी में से जो है किसी एक पर्सन को इस योजना का लाभ दिया जाएगा। फिफ्थ क्राइटेरिया जो है वो है कि a person in government service and their family member shall not be eligible under the scheme. जिस भी व्यक्ति को सरकारी नौकरी मिला हुआ है या फिर उसके परिवार में किसी को सरकारी नौकरी मिला हुआ है, इस तरह का व्यक्ति, इस तरह का परिवार इस लाभ का योज-, इस योजना का लाभ नहीं ले सकता है। तो कृपया इस तरह का जो व्यक्ति है वो इसके लिए अप्लाई ना करे, कोई फ़ायदा नहीं है। तो अब हम लोग जो है नेक्स्ट ऑप्शन में देख लेते हैं। वापस हम लोग अवार्ड स्कीम में आएंगे और यहाँ पे एलिजिबल ट्रेड, कौन कौन सा जो है लघु उद्यम ट्रेड जो है इस योजना के लिए अप्लाई कर सकता है। यहाँ पे आप सबसे पहले ये ऑप्शन देखिए, यहाँ पे कह रहा है वुड वेस्ट, लकड़ी का काम करने वाला जो उद्यम है वो पार्टिसिपेट कर सकता है। जैसे कि सुतार, कारपेंटर जो होता है ना, सुतार इसमें भाग ले सकता है। बोट मेकर, जो नाव बनाते हैं ना, वो इस योजना के लिए जो है अप्लाई करके लाभ ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कह रहा है iron, metal based, stone based, जो लोहे का काम करने वाला है, जो मेटल का काम करने वाला है, जो स्टोन का काम करने वाला है, इस तरह का जो है छोटा उद्यम जो है इस योजना का लाभ ले सकता है, इसके लिए अप्लाई कर सकता है। जैसे कि लोहार, लोहा का जो काम करता है वो लोहार करता है, तो लोहार इसमें पार्टिसिपेट कर सकता है। उसके बाद यहाँ पे जो है आ, मेटल का काम करने वाला, जैसे कि ये हो गया आ, हथौड़ा बनाने वाला, हैमर मेकर, टूल मेकर है ना, टूल किट मेकर, इस तरह का जो व्यक्ति है इसके लिए अप्लाई कर सकता है। ताला बनाने वाला, लॉक स्मिथ, ताला बनाने वाला इसमें भाग ले सकता है। ठीक है ना, मूर्तिकार, जो मेटल का मूर्ति बनता है उस तरह का जो है व्यक्ति जो है अपने उद्यम के लिए लाभ ले सकता है। उसके बाद यहाँ पे कह रहा है स्टोन ब्रेकर, पत्थर तोड़ने वाला व्यक्ति जो है ना, जो उनका पत्थर का जो काम है जिनका, वो व्यक्ति भी जो है या पत्थर का मूर्ति वगैरह बनाता है वो व्यक्ति जो है इसके लिए भाग ले सकता है इस योजना के तहत। उसके बाद यहाँ पे कह रहे हैं गोल्ड सिल्वर बेस्ड, मतलब कि सोनार व्यक्ति जो सोना का काम करता है, सोनार का दुकान है, वो अपने छोटे से दुकान के लिए इसके लिए लाभ लेना चाहता है तो वो भी पार्टिसिपेट कर सकता है। क्ले बेस्ड मतलब कि कुम्हार, घड़ा बनाने वाला, जो मिट्टी के बर्तन बनाते हैं कुम्हार, वो जो है इस योजना में अप्लाई कर सकता है। आगे हम बढ़ते हैं, यहाँ पे कह रहे हैं लेदर बेस्ड, चमड़े का काम करने वाला जो चमार होता है वो इसमें भाग ले सकता है। जूता बनाने वाला, फुटवेयर, पैर मतलब पैर का जो वेयर होता है, फुटवेयर, पैर का सामान जैसे चप्पल हो गया, जूता हो गया, वो बनाने वाला व्यक्ति जो है इस योजना का लाभ ले सकता है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ पे कह रहे हैं कि आर्किटेक्चर कंस्ट्रक्शन, ठीक है, तो इसमें मेसन मतलब कि राजमिस्त्री भी जो है अप्लाई कर सकता है। अदर में हम लोग देख लेते हैं कि अदर में क्या क्या है, तो अदर में आ रहा है बास्केट, टोकरी बनाने वाला, मैट, चटाई बनाने वाला, ब्रूम मेकर, झाड़ू बनाने वाला, ठीक है ना, खिलौना, टॉय मेकर, डॉल मेकर, जो ट्रेडिशनल होता है ना, घरों में लोग बनाते हैं ट्रेडिशनल तरीके से, उस तरह का व्यक्ति जो है अपने ट्रेड अपने ट्रेड के लिए जो है अप्लाई कर सकता है। बार्बर, नाई को भी जो है इसमें पार्टिसिपेट करने का मौका मिल रहा है। उसके बाद जो है मालाकार, जो माला बनाता है ना, वो भी इसमें अप्लाई कर सकता है। वॉशरमैन, धोबी भी इसमें अप्लाई कर सकता है। टेलर, दर्जी, फिशिंग नेट मेकर, जो मछली बनाने वाला, मछली पकड़ने वाला जो नेट होता है, जाल होता है, वो बनाने वाला जो उद्यम है, छोटा उद्यम, वो भी पार्टिसिपेट कर सकता है। तो कुल मिला के जो है ये इस तरह का छोटा मोटा जो लघु उद्यम है ये इस योजना के लिए लाभ ले सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग जो है स्कीम का बेनिफिट को समझते हैं कि इसमें क्या बेनिफिट्स हैं। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देख सकते हैं स्कीम बेनिफिट्स, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको टोटल जो है छः बेनिफिट यहाँ पे दिखाया गया है, ठीक है ना। सबसे पहला बेनिफिट है recognition, skilling, tool kit incentive, credit support, incentive for digital transaction, marketing support, ठीक है। तो रिकॉग्नाइजेशन में क्या है कि recognition as washerman through certificate and ID card. तो इसमें जो है आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि आपको जो है एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, आपका जो ट्रेड है उसके लिए एक ट्रेड सर्टिफिकेट दिया जाएगा और एक आपको आईडी कार्ड दिया जाएगा, जो कि आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा और आपका मतलब कि एक ट्रेड का जो है एक पहचान हो जाएगा, समझ रहे हैं ना, कि आप इस काम में निपुण हैं, समझ रहे हैं। उसके बाद स्किलिंग, तो जो भी आपका जो है स्किल है, जो भी आपका काम है, उसके लिए आपको और ज़्यादा उस उस कार्य में आपको और ज़्यादा जो है आ, निपुण करने के लिए और ज़्यादा आपको जो है तराशा जाएगा उस कार्य के लिए। तो इसके लिए जो है गवर्नमेंट जो है पाँच से सात दिन का जो है आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड कर रही है। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो ये ट्रेनिंग जो है बढ़ा के पंद्रह दिन के लिए भी कर दिया जाता है, ठीक है ना। तो ये ट्रेनिंग आपको प्रोवाइड किया जाएगा और इस ट्रेनिंग के दौरान, इस ट्रेनिंग के दौरान आपको पाँच सौ रुपये पर डे का जो है पैसा भी दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि आप ट्रेनिंग में जा रहे हैं अपना काम धाम छोड़ के तो अर्निंग कहाँ से होगी, समझ रहे हैं ना कि ट्रेनिंग में ही रहेंगे तो फिर घर का खर्चा कैसे चलेगा। तो इसके लिए भी गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा सोचा है कि जो भी व्यक्ति ट्रेनिंग के लिए आता है उनको प्रतिदिन का जो है पाँच सौ रुपये का जो है, चाहे आप उसको दिहाड़ी समझ लीजिए, चाहे आप प्रतिदिन का जो है इनकम समझ लीजिए, जो भी है आपको पाँच सौ रुपये पर डे मिलेगा। उसके बाद तीसरा जो आपको बेनिफिट है वो है tool kit incentive. Tool kit के लिए जो है आपको पंद्रह हज़ार रुपये का जो है इंसेंटिव दिया जाएगा एट दैट टाइम, ठीक है। उसके बाद क्रेडिट सपोर्ट जो है, क्रेडिट सपोर्ट मतलब कि देखिए पंद्रह हज़ार तो टूल किट के लिए आपको दे देगा, लेकिन आप उद्यम खोलना चाहते हैं तो उसके लिए तो पैसा लगेगा ना भाई। तो सरकार क्या कर रही है, आपको एक लोन भी प्रोवाइड कर रही है इस योजना के तहत, जो कि एक लाख से लेके जो है, हालांकि दस लाख तक है, लेकिन ऑफिशियली अभी जो है दो लाख रुपए जो है यहाँ पे दिखा रहा है कि आ, आ, किया जाएगा दो किस्त में। लेकिन आपको मैं बता दूँ ये एक लाख रुपए से लेके जो है आ, दस लाख रुपए तक का जो है आपको इसमें दिया जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे एक लाख रुपए जो फर्स्ट ट्रांजैक्शन होगा वो अठारह महीने का जो है ना ई एम आई पे दिया जाएगा, ठीक है ना। रीपेमेंट जो होता है आपको अठारह महीने पे दिया जाएगा। उसके बाद जो है दो लाख रुपए जो है सेकंड ट्रांजैक्शन किया जाएगा तीस महीने के जो है रीपेमेंट पे, ठीक है। उसके बाद जो है इसका जो इस लोन का जो इंटरेस्ट रेट होगा वो होगा पाँच परसेंट का, और आठ परसेंट जो है गवर्नमेंट की तरफ से जो आपको वो सब्सिडी दी जाएगी, ठीक है ना। उसके साथ ही साथ गवर्नमेंट जो है आपका जो है गारंटी फ़ी सरकार बियर करेगी, जो भी गारंटी फीस होगा ना वो गवर्नमेंट इसके लिए जिम्मेदारी लेगी और वो फ़ी करेगी पे, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे कह रहे हैं incentive incentive for digital transaction. Digital transaction के लिए भी इंसेंटिव आपको प्रोवाइड किया जाएगा। एक ट्रांजैक्शन मतलब कि एक रुपया पर ट्रांजैक्शन जो है आपको प्रोवाइड किया जाएगा और मंथली जो है आपको जो है हंड्रेड ट्रांजैक्शन मिलेगा इसमें, समझ रहे हैं ना। मतलब कि आपको उद्योग में जो है उसका प्रचार प्रसार के लिए जो है आपका मदद भी किया जाएगा। उसके बाद मार्केटिंग सपोर्ट भी आपको दी जाएगी, समझ रहे हैं ना। मार्केटिंग सपोर्ट जो है आपको किया जाएगा प्रॉपरली गवर्नमेंट की तरफ से। National committee for marketing will be provide service such as quality certification, branding, promotion, e commerce linkage, trade fairs, advertising, productivity, publicity and other marketing activities. ये सारी एक्टिविटीज़ जो है आपको प्रोवाइड की जाएगी। ये जो है इस स्कीम का आपको खास बेनिफिट मिलने वाला है।
चलिए, तो आखिरी में हम लोग सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट पे बात करेंगे जिसका आप लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि अगर हम सारे क्राइटेरिया को पूरा कर रहे हैं तो इसके लिए हम लोग अप्लाई कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन कराना होगा, ठीक है। लेकिन अभी फ़िलहाल जो है इसके लिए आपको सीएससी सेंटर पे ही जाना पड़ेगा, क्योंकि अभी पब्लिक लॉगिन जो है अलाउ नहीं हुआ है इस पोर्टल पे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सीएससी सेंटर आपको जाना पड़ेगा। तो नज़दीकी किसी भी सीएससी सेंटर में आप जाके जो है इस योजना के लिए जो है अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए जो आपको डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, उसके लिए जो डॉक्यूमेंट होगा रजिस्ट्रेशन के लिए, रजिस्टर के करने के लिए जो डॉक्यूमेंट होगा वो कुछ इस प्रकार से होगा। यहाँ देख सकते हैं हाउ टू रजिस्टर पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपको जो है रजिस्ट्रेशन के लिए कुछ डॉक्यूमेंट्स की मांग करता है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं ये कुल जो है चार स्टेप में रजिस्ट्रेशन पूरा होगा। सबसे पहले आपको एक मोबाइल नंबर और Aadhaar verifi mobile number and Aadhaar verification की ज़रूरत पड़ेगी। सेकंड स्टेप में जो है आपको जो है आर्टिसन रजिस्ट्रेशन फॉर्म मिलेगा जिसको फिलअप करना है। उसके बाद जो है थर्ड वेरिफिकेशन, थर्ड स्टेप में जो है पीएम विश्वकर्मा सर्टिफिकेट आपको प्राप्त किया मिलेगा। उसके बाद जो है आपको अप्लाई फॉर कंपोनेंट्स, ठीक है ना, कंपोनेंट्स के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो ये सभी चीज़ें जो है आपको फिलहाल तो अभी सर्वे सीएससी सेंटर पे ही जाके करना पड़ेगा, क्योंकि अभी पब्लिकली जो है ये लॉगिन करने का कोई ऑप्शन नहीं है। या तो इसका एडमिन लॉगिन कर सकता है या फिर सीएससी लॉगिन कर सकता है। उसके बाद ही जो है आपको आप जो है इस योजना के लिए, इस लाभ के लिए जो है आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है।
तो उम्मीद करता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहे, मस्त रहे।